Welcome back to our channel guys. आज के इस लेक्चर में हम जानेंगे कि कैसे हम अपना खुद का एक ऐसा कैलकुलेटर बना सकते हैं जो हमारी एज को कैलकुलेट करेगा। तो चलिए यहाँ पर python के साथ बहुत ही आसानी से आज के लेक्चर में जान ही लेते हैं कि एक ऐसा कैलकुलेटर कैसे बनाया जा सकता है जो हमारी एज को कैलकुलेट करे। और जो एज को कैलकुलेट करने वाला हम कैलकुलेटर यहाँ पर बनाएंगे ना, वो आपको आउटपुट स्क्रीन पर आपको आउटपुट नहीं देगा। यहाँ पर हम यूज करेंगे ग्राफिकल यूजर इंटरफेस का, जो python में हमें बहुत ही अच्छे से tkinter मॉड्यूल की मदद से यहाँ पर मिल जाता है। तो चलिए यहाँ पर उस tkinter मॉड्यूल को इंपोर्ट करते हैं। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ फ्रॉम, और फ्रॉम करके पहले ले आते हैं tkinter मॉड्यूल को, ठीक है। और यहाँ से इंपोर्ट कर लेते हैं सारी चीजें, और सारी चीजें इंपोर्ट करने के लिए हम यहाँ पर लिखते हैं इंपोर्ट स्टार, ठीक है। देन सेकंड चीज यहाँ पर लिखेंगे फ्रॉम, और यहाँ से हम लाएंगे डेट टाइम को, क्योंकि जब भी आपकी एज हमें कैलकुलेट करनी होगी तो वहाँ पर डेट टाइम की बहुत ही रिक्वायरमेंट होती है। मान लीजिए आप कौन से दिन पैदा हुए थे, कौन से टाइम पे आप आए थे, कौन से मंथ में आए थे, कौन से ईयर में आए थे, तो ये सारी चीज़ें हमें यहाँ पर मेंशन करनी होगी। उसके लिए हमें यहाँ पर डेट टाइम मॉड्यूल का यूज़ करना ही होगा, ठीक है। तो यहाँ से हम इंपोर्ट कर लेते हैं किसको, डेट को कर लेते हैं। तो हमारे यहाँ पर डेट तो आ चुकी है। अब बात करते हैं आगे की प्रोसेस की, ठीक है। तो हमें यहाँ पर ग्राफिकल यूजर इंटरफेस पहले तो प्रिपेयर करना है, जो आपको एक बढ़िया से पॉपअप विंडो के साथ आपको एक बढ़िया से इमेज शो करें, जहां पर आपसे आपका नाम पूछा जाए, देन आपकी एज पूछी जाए, सॉरी एज तो हमें कैलकुलेट करनी है, आपसे यहाँ पर ईयर पूछा जाएगा कि कौन सी ईयर में आपका बॉर्न हुआ था, देन कौन से मंथ में हुआ था, कौन सी डेट को हुआ था। ये तीनों चीज़ें बहुत ही यहाँ पर मैटर करती है। उसी के साथ हमारा ये प्रोजेक्ट क्या करेगा या हमारा ये कैलकुलेटर क्या करेगा, उसको कैलकुलेट करके आपको बढ़िया से यहाँ पर बताएगा कि अभी फिलहाल में आपकी एज 46 है, 50 है या 52 है, ठीक है। तो हम यहाँ पर एक रूट नाम का वेरिएबल बनाते हैं, जिसमें पहले तो हम ले आते हैं टीके को, क्योंकि बार बार हमें टीके लिखना यहाँ पर अच्छा नहीं लिखता, इसलिए हम यहाँ पर क्या करते हैं, टीके को ले आते हैं। और टीके को हमने रख दिया है रूट के अंदर। अब रूट के अंदर हमने जब टीके को रखा है तो रूट की मदद से हम यहाँ पर सारे काम कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपको एक पॉपअप विंडो प्रिपेयर करनी है, पॉपअप विंडो पर आपको एक इमेज लगाना है, उसके ऊपर एक लेबल लगाना है, उसके ऊपर कुछ नाम मेंशन करना है, ये सारी चीजें हम रूट के साथ कर सकते हैं, ठीक है। तो पहले तो क्या करते हैं, रूट का साइज डिसाइड करते हैं। तो रूट डॉट जियोमेट्री का यूज करते हैं हम साइज के लिए। देन इसके अंदर हम यहाँ पर साइज देते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पर उसको साइज देता हूँ 700 इंटू करके 500, ठीक है। इतना साइज काफ़ी है। इस साइज को आप अपने हिसाब से या अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से इंक्रीज या डिक्रीज कर सकते हो। सेकंड चीज यहाँ पर लिखते हैं रूट की मदद से टाइटल की हमारी जब पॉपअप विंडो आएगी, मतलब हमारा जो ग्राफिकल यूजर इंटरफेस यहाँ पर पॉपअप विंडो के साथ आपके यूजर को या आपके क्लाइंट को शो होना चाहिए, तो शो करते टाइम आपका टाइटल क्या होना चाहिए, तो टाइटल यहाँ पर मेंशन करते हैं। तो टाइटल में फिलहाल में हम यहाँ पर age calculator लिख सकते हैं, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ Age कैलकुलेटर, ठीक है। Age calculator बढ़िया सा है, यहाँ पर शो होगा, तो मैं यहाँ पर Age Calculator लिख देता हूँ। और यहाँ पर आप ना खुद का नाम भी लिख सकते हो, कोई इशू नहीं है, उससे ये फ़र्क नहीं पड़ेगा कि आपका कैलकुलेटर क्या है वगैरह, ठीक है। सेकेंडरी चीज़, हमने यहाँ पर उसका साइज़ ले लिया, देन उसका टाइटल यहाँ पर ले लिया। देन अब क्या होना चाहिए, जो आपकी पॉपअप विंडो आएगी ना, मतलब ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस जो शो होगा यूज़र को, उसके ऊपर कुछ इमेजेस आनी चाहिए। मान लीजिए कि आपकी इमेज आए तो बहुत ही बढ़िया है, या आपकी लैपटॉप की इमेज आए, या फिर आपसे रिलेटेड, या आपको जो ठीक लगे वो इमेज आप यहाँ पर दे सकते हो, जो Age Calculator के हिसाब से फिट बैठे और थोड़ी अच्छी लगे, ठीक है। तो हमने यहाँ पर एक इमेज डाउनलोड की है बढ़िया से गूगल से, आप भी ऐसी एक इमेज डाउनलोड कर लेना। तो मैं यहाँ पर एक फ़ोटो नाम का वेरिएबल बनाता हूँ जिसमें ले आता हूँ फोटो इमेज को, ठीक है। अब इसकी मदद से हम हमारी पॉपअप विंडो पर आ, क्या लगा सकते हैं, एक फ़ोटो लगा सकते हैं। तो मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, उस फाइल का नाम देता हूँ, तो फाइल इक्वल टू, और हमारी यहाँ पर जो फाइल है उसका नाम क्या है, Age Calculator 21, ठीक है। इस इमेज को हम यहाँ पर पास कर देते हैं। आप भी यहाँ पर इमेज का नाम पास कर देना, आपकी इमेज भी बढ़िया से शो होगी। अब बात करते हैं कि हमारा ये सारा काम हो गया कि हमने साइज डिसाइड कर लिया, देन टाइटल, देन इमेज लगा दी, ठीक है। अब क्या करते हैं कि उसके ऊपर एक लेबल लगाते हैं। तो मैं यहाँ पर लाता हूँ माई इमेज नाम का एक वेरिएबल बना लेते हैं पहले, तो माई इमेज के स्मॉल में लिखते हैं, ठीक है, माई इमेज। और माई इमेज में हम ले आते हैं लेबल को कि हमें हमारी पॉपअप विंडो के ऊपर कुछ लेबल्स लगाना है। फॉर एग्जांपल आपको अपना नाम इंटर करना है, आपको ईयर इनपुट करना है कि आप कौन से ईयर में जन्म लिया था, कौन से मंथ में लिया था, कौन सी डेट को लिया था, मतलब तारीख। तो वो सारी चीज़ें इनपुट करने के लिए आपको कुछ लेबल्स मिलना चाहिए। तो मैं यहाँ पर एक लेबल बना लेता हूँ और उसमें क्या ले आता हूँ, इमेज को, ठीक है। और इमेज में फ़िलहाल में हम फोटो पास कर देते हैं, इतना काफ़ी है। अब इसको ग्रिड कर देते हैं, तो माई इमेज डॉट ग्रिड कर देते हैं, ठीक है। ग्रिड हो चुका है और ग्रिड में हम रो कॉलम देते हैं, ठीक है। तो रो कॉलम देंगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। Row equal to equal to फिलहाल में इसको जीरो पास कर देते हैं। देन कॉलम, तो कॉलम में हम क्या दे सकते हैं, फिलहाल में इसको फर्स्ट कर देते हैं, सेकंड वन कर देते हैं, ठीक है। आप आपके हिसाब से इंक्रीज या डिक्रीज कर लेना, आपको जो ठीक लगे। देन अब ये हमारा यहाँ पर एक जो ग्राफिकल यूजर इंटरफेस प्रिपेयर करने का काम था वो बढ़िया से हम प्रिपेयर कर चुके हैं। सेकेंडरी मैटर, अब आपकी एज कैसे कैलकुलेट करेगा आपका कैलकुलेटर, ठीक है। तो उसके लिए हम यहाँ पर एक फंक्शन डिफाइन करते हैं, उस फंक्शन का नाम ही रख लेते हैं कैलकुलेटर, ठीक है। तो ये फंक्शन क्या करेगा, आपकी एज कैलकुलेट करके आपको बढ़िया से एक यूज़र इंटरफेस के साथ आपको प्रेजेंट करेगा, ठीक है। तो ये आपका फंक्शन यहाँ पर लिखा जा चुका है सेम नाम से। और इसके आगे थोड़ा सा एक मेंशन कर देते हैं कैलकुलेटर एज, ठीक है। नॉर्मल अगर हम कैलकुलेटर लिखते हैं तो ऐसा लगता है कि वो कुछ गणित की सॉल्यूशन करेगा, तो उसके लिए हम यहाँ पर एज लिख देते हैं कि हमारा जो फंक्शन है वो एज के लिए बनाया गया है, ठीक है।
अब यहाँ पर जो आपकी कैलकुलेशन होगी वो कहाँ से कहाँ तक होगी, तो आप ईयर तो दे दोगे अपने प्रोग्राम को कि आपको मान लीजिए 1990 से कैलकुलेट करना है, लेकिन कहाँ तक करना है, तो अब आज के दिन तक आप कैलकुलेट करोगे ना, ऐसा तो है नहीं कि 10 साल पहले तक कैलकुलेट करोगे। तो उसके लिए हम यहाँ पर एक टुडे नाम का वेरिएबल बनाते हैं जिसमें डेट को ले आते हैं, और डेट कौन सी होनी चाहिए फिलहाल में हमारी आज के दिन वाली, जिसको हम टुडे बोलते हैं, ठीक है। अब सेकेंडरी चीज हमारी बर्थ डेट क्या होगी, तो उसके लिए हम यहाँ पर क्या करते हैं, बर्थ डेट नाम का वेरिएबल ही बना लेते हैं। बर्थ डेट नाम का एक वेरिएबल बनाते हैं जिसमें हम हमारी बर्थ डेट लाएंगे। तो डेट लाएंगे और डेट को क्या करेंगे, फर्स्ट मैटर तो जब भी हमारी डेट आएगी तो यूज़र हमें इनपुट देगा और इनपुट दी गई जो भी वैल्यूज़ होती है उनका जो बाय डिफॉल्ट टाइप होता है ना वो स्ट्रिंग होता है। तो हमें यहाँ पर उसकी टाइप कास्टिंग करनी होगी इंटीजर में, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो मैं यहाँ पर कर रहा हूँ। तो इंटीजर में उसकी टाइप कास्टिंग कर लेते हैं। देन अब हम यहाँ पर एंट्री लेंगे, तो मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, ईयर एंट्री करता हूँ। पहले तो हमारा ईयर एंट्री करवा लेते हैं। ईयर एंट्री डॉट क्या करेंगे हम यहाँ से यूजर से लेंगे, तो उसको क्या करना होगा, हमें गेट करना होगा। तो लेने के लिए हम हमेशा गेट का यूज़ करते हैं। अगर आपको देना हो तो आप कुछ और लगा सकते हो, लेकिन हमें जब भी कोई भी जानकारी लेना होती है तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, गेट का यूज़ करते हैं। अब हमारा फर्स्ट काम हो चुका है, सेकंड काम करते हैं। सेकंड काम के लिए यहाँ पर क्या करेंगे, अगेन इंट लगाएंगे, क्योंकि हर एक चीज़ जो यूज़र हमें देगा उसकी हमें यहाँ पर टाइप कास्टिंग करनी ही होगी, ठीक है। अब इंट लगा के हम क्या करते हैं, हमने ईयर एंट्री करवा ली यूजर से। अब यहाँ पर क्या करेंगे, मंथ एंट्री करवाएंगे उससे। तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, मंथ एंट्री करवाते हैं। तो सेकेंडरी मैटर है हमारा यहाँ पर मंथ एंट्री, ठीक है। और मंथ एंट्री भी हम क्या करेंगे, गेट करेंगे यूजर से, तो गेट कर लेते हैं। ये हमारा काम हो चुका है मंथ एंट्री का। अब यहाँ पर और एक चीज हमें लेनी होगी, उससे क्या डेट ले लेते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पर int int of int of क्या कर देते हैं, डेट ले लेते हैं, या डे कौन सा दिन है आज, ठीक है। तो डे ले लेते हैं और डे एंट्री कर लेते हैं। डे एंट्री और डे एंट्री में क्या करते हैं, उसको पहले गेट तो कर लें, डे एंट्री डॉट गेट कर लेते हैं, ठीक है। ये हमारा तीनों चीज़ें हम ले चुके हैं जो यूज़र से हमें फिलहाल में अभी लेना है, और ये तीनों चीज़ें अभी तक हमने डिफाइन नहीं की है, इसलिए आपको यहाँ पर स्क्रीन पर रेड साइन करना है। जब हम इसको डिफाइन कर देंगे तो ये जो रेड साइन अभी हो रहा है वो सब रिमूव हो जाएगा, इसका आपको टेंशन नहीं लेना है, वो हमारा काम है कि इसको कैसे रिमूव करना है। अब बात करते हैं एज की। तो एज में फिलहाल में हम यहाँ पर टुडे को ले आते हैं, और फिलहाल में हम यहाँ पर क्या क्या चीज़ें लेना चाहते हैं, तो फर्स्ट हम यहाँ पर ईयर लेना चाहते हैं, देन यहाँ पर क्या करेंगे, बर्थ डेट ले आएंगे। तो बर्थ और बर्थ डेट में क्या करेंगे हम, अगेन यहाँ पर ईयर का यूज़ कर लेते हैं, क्योंकि अभी ईयर्स ही है हमारे पास। सेकंड चीज़ आएगी हमारे पास, तब इसको हम यहाँ पर पास कर सकते हैं। देन अब ले आते हैं यहाँ पर हमारी सारी चीज़ें कि कौन कौन सी आपको चीज़ें चाहिए। फॉर एग्जांपल आपको डेट चाहिए, मंथ चाहिए और ईयर चाहिए, ठीक है। तो एक एक को डिफाइन करते हैं। तो मैं यहाँ पर फर्स्ट चीज़ क्या लिखता हूँ, मंथ लिख देते हैं। तो टुडे टुडे डॉट यहाँ पर क्या कर देते हैं, मंथ को ले आते हैं। ये हमारा मंथ आ चुका है। देन सेकंड इसमें कॉमा करके ही लिख देते हैं यहाँ पर डेट या कौन सा दिन है, तो टुडे डॉट डे, आज कौन सा दिन है, ठीक है, डे ले आते हैं, ठीक है। ये दोनों चीज़ें हम यहाँ पर लिख चुके हैं। अगर ये यहाँ पर क्या है आपकी, मान लीजिए लेस देन है, ठीक है, तो लेस देन है किससे, तो उसके लिए लिख देते हैं birth date, birth date dot कौन सा होना चाहिए, हमारा मंथ होना चाहिए ना, ठीक है, मंथ। और उन कौन सा होगा जो आज का दिन है उससे कम होना चाहिए, तो आज के दिन के लिए हमने यहाँ पर क्या लिखा है, अगेन यहाँ पर बर्थ डेट डॉट, उसके लिए हमने यहाँ पर मेंशन किया डे को, ठीक है। ये दोनों चीज़ें हमने यहाँ पर लिख दिया। अगर ये चीज़ होगी तो आगे का काम होगा, वरना नहीं होना चाहिए, क्योंकि हमारा प्रोग्राम यहाँ पर ब्रेक हो जाएगा। अब ये काम हमारा हो चुका है, तो इसको भी यहाँ पर हम पैरेंथेसिस में पैक कर देते हैं। तो हमने एक चीज़ को यहाँ पर पैरेंथेसिस में पैक नहीं किए तो उसको भी कर देते हैं, ठीक है, ताकि हमारा प्रोग्राम अच्छे से विजिबल हो और थोड़ा अच्छा दिखे और आपको रीड करने में भी मजा आए। तो हम इसको यहाँ पर पैरेंथेसिस से बढ़िया से यहाँ पर पैकिंग कर चुके हैं। अब पैक करने के बाद हमें क्या करना है, अब हमें लगाना है लेबल्स। अब लेबल्स के ऊपर कुछ नाम लिखना होगा, तो मैं यहाँ पर पहले तो लेबल को ले आता हूँ, देन अब लेबल बनाते हैं, ठीक है। अब लेबल में हमको कौन कौन सी चीज़ें बनाना है, देखिए लेबल में पहले इक्वल टू नहीं करते हैं, पहले तो इसको यहाँ पर देख लेते हैं कि आपको कौन कौन सी चीज़ें लेनी है, ठीक है। तो लेबल में हम यूज़ करते हैं टेक्स्ट का। अब टेक्स्ट में क्या करते हैं, उससे लेते हैं, मान लीजिए अभी फ़िलहाल में हम यहाँ पर क्या करते हैं, एफ स्ट्रिंग का यूज़ कर लेते हैं, F string. Then F string में हम क्या करेंगे, फर्स्ट चीज़ उसकी ले सकते हैं, मान लीजिए उसका नाम ले लिया, तो मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, नेम वैल्यू कर देता हूँ, नेम वैल्यू, ठीक है। अब यहाँ से हमने क्या किया, उसका नाम लिया, तो नाम लेने के लिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, गेट का यूज़ करेंगे, आप सभी जानते हैं, तो मैं यहाँ पर गेट कर देता हूँ, ठीक है। अब हमने नाम तो उसका ले लिया, अब उसकी सेकंड चीज़ हमें क्या लेनी होगी, मान लीजिए उसकी एज हमें बताना है, तो उसके लिए क्या करेंगे, योर एज इज, इस टाइप से कुछ भी उसका प्रिंट करवाना होगा। मान लीजिए कि हम यहाँ पर प्रिंट करवा रहे हैं कि अजय यू, मतलब योर एज इज, और आपकी जो भी एज होगी, मान लीजिए ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी एट या जो भी होगी, ठीक है, तो उसके हिसाब से हम यहाँ पर मेंशन कर देंगे। तो मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, इसके बाहर जाता हूँ और यहाँ पर लिख देता हूँ कि यूअर, ठीक है, योर एज इज, और एज को हमने किस में स्टोर किया अभी फिलहाल में, एज को हमने एज में ही स्टोर किया है, तो एज पास कर देता हूँ, ठीक है। देन इसको ग्रीड भी करना होगा, जैसा कि आप सभी जानते हैं, तो मैं यहाँ पर डॉट करके उसको पहले तो ग्रीड कर देता हूँ, पहले नहीं बाहर ही कर देते हैं ना इसको, एक्चुअल में इसको बाहर ले जाएंगे तो ज़्यादा बेटर है, ठीक है। तो इसको बाहर ले जाते हैं, इसको यहाँ पर बाहर कर देते हैं, देन डॉट ग्रिड, और ग्रिड करने के बाद हम यहाँ पर क्या करेंगे, ग्रिड करने के बाद इसको रो नंबर और कॉलम नंबर देना होगा, जैसा कि अभी हमने ऊपर दिया था यहाँ इमेज के साथ। तो आप ऊपर चेक करोगे तो यहाँ पर हमने ग्रिड किया था तो रो नंबर और कॉलम नंबर दिया था, तो रो नंबर में इसको फिलहाल मैं सिक्स देता हूँ, देन कॉलम नंबर भी इसको कुछ देना होगा, तो मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, कॉलम नंबर इसको क्या देते हैं हमें फिलहाल में कॉलम नंबर इसको दे देते हैं, फर्स्ट वाला ही देते हैं, ठीक है, सेकंड वाला अभी नहीं देंगे, सेकंड वाला हम जब कंप्लीट कर लेंगे देन इसको पास कर देंगे। अब यहाँ पर हम पैरेंथेसिस लगाकर इसको पैक कर देते हैं, तो ये जो रेड साइन अभी फिलहाल में कर रहा है ये रेड साइन यहाँ पर रिमूव हो जाएगा, ठीक है। तो नेम वैल्यू हमने यहाँ पर मेंशन कर दी। देन हम यहाँ पर क्या करेंगे, उसका नाम प्रिंट करवाएंगे। तो नाम के लिए हमने यहाँ पर बढ़िया से नेम वैल्यू को गेट कर लिया है। देन योर एज इज, और उसको एज बता देंगे। देन एज बताने के बाद हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसको पैरेंथेसिस से पैक कर देंगे। अब क्या होगा, ये जो ग्रीड करेंगे तो ये ग्रीड करके हमें शो करेगा कहाँ पर, रो नंबर सिक्स पर। जब आप रो नंबर सिक्स पर जाओगे तो आपको बढ़िया से उसका नाम और उसकी एज आपको यहाँ पर मिल जाएगी। अब ये सारी चीज़ें हमने फंक्शन में तो लिख ली, लेकिन इसको अभी तक हमने कहीं पर भी डिफाइन नहीं किया। एक एक चीज़ को चलिए यहाँ पर डिफाइन करते हैं कि कौन से लेवल पर क्या नाम आएगा, कौन सी चीज़ कहाँ पर आएगी, ये सारी चीज़ें हमें यहाँ पर वन बाय वन डिफाइन करनी होगी। तो चलिए एक एक चीज़ यहाँ पर डिफाइन करते हैं। तो पहले तो यहाँ पर ले आते हैं लेवल को, ठीक है। अब लेबल में फर्स्ट आपका क्या होना चाहिए, मान लीजिए कि मैं यूज़र से उसका नाम लेना चाहता हूँ, तो नाम इनपुट लेने के लिए यहाँ पर आपको कुछ प्रिंट करना होना होगा। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर एक टेक्स्ट लेता हूँ, टेक्स्ट में क्या करता हूँ, उससे उसका नाम लेता हूँ, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ नेम, ठीक है। अब इससे क्या होगा, यूज़र हमें उसका नाम देगा, तभी तो हम उसको प्रिंट करवाएंगे कि अजय योर एज इज 26, इस टाइप से कुछ भी अगर हमें यहाँ पर मैसेज प्रिंट करवाना है तो फर्स्ट उसका नाम हमें इनपुट में तो लेना होगा ना। तो फर्स्ट लेवल हम बनाते हैं नाम के लिए, ठीक है। और नाम को हम यहाँ पर बढ़िया से ग्रीड कर देंगे, ठीक है। ग्रीड कर दिया। अब ग्रीड के साथ हमें रो नंबर और कॉलम नंबर देना होगा। तो फिलहाल मैं यहाँ पर रो कौन सी कर देते हैं, फर्स्ट वाली, ठीक है, रो फर्स्ट। और कॉलम कौन सा कर देते हैं, कॉलम मान लीजिए जीरो वाला कर देते हैं, ठीक है। अब इसको एक्स और वाई डायरेक्शन हमें देनी होगी। तो वाई डायरेक्शन की तो अभी रिक्वायरमेंट नहीं है आपकी स्क्रीन पर, लेकिन आपको पेड एक्स मतलब एक्स डायरेक्शन अभी फिलहाल में देनी होगी, जो होगी हमारी 90, ठीक है, इतना काफ़ी है। अब हमें ऐसे चार लेवल और बनाना है। फॉर एग्जांपल मैं इसको पहले कॉपी कर लेता हूँ, then control, then control V, then control V, then control V, ठीक है। अब फर्स्ट लेवल हमारा क्या शो करेगा, उसका नाम, ठीक है। नाम के बाद हम उससे क्या पूछेंगे, फॉर एग्जांपल उससे पूछ लेंगे ईयर कि कौन से ईयर में आपका बॉर्न हुआ था, तो ईयर पूछ लेंगे। देन इसको अगेन ग्रीड करना होगा, तो रो नंबर हमारा क्या कर देते हैं, इंक्रीज कर देते हैं, वन से टू कर देते हैं, और कॉलम तो सेम ही रख देते हैं। और ये जो एक्स वाली डायरेक्शन है इसको रिमूव कर देते हैं, ठीक है। तो ये एक्स को रिमूव कर चुके हैं। देन थर्ड लेवल हमारा कौन सा होगा, फॉर एग्जांपल उससे हम उसका मंथ भी पूछ लेंगे कि भाई आपका मंथ कौन सा है, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ उसके लिए मंथ, और मंथ को भी ग्रीड करना होगा तो उसके लिए रो नंबर हम थर्ड कर देते हैं और column number zero. Then pad X को तो रिमूव करना है क्योंकि यहाँ पर इसकी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है अभी फिलहाल में, ठीक है।
और हम आगे उससे क्या पूछ सकते हैं, फॉर एग्जांपल कि उसका मंथ था, देन डेट या कौन से डे हुआ था, दिन, तो उससे डे भी पूछ लेंगे कि मान लीजिए उसका first day, second day, third day या जो भी होगा, ठीक है, वो इनपुट में दे देगा। देन रो नंबर क्या करते हैं, इसको फोर कर देते हैं और कॉलम को जीरो ही रहने देते हैं और पेड एक्स को रिमूव कर देते हैं। इतना काफ़ी है। अब चार लेवल हम यहाँ पर प्रिपेयर कर चुके हैं। चारों लेवल में हम फर्स्ट उसका नाम एंटर करवाएंगे, देन सेकंड में उससे ईयर पूछ लेंगे, देन उसका मंथ, देन दिन, ठीक है। अब ये चारों चीज़ें पूछने के बाद इन पर काम करते हैं। तो फर्स्ट चीज़ देखिए, यहाँ पर आपने कौन कौन सी देखी है, नेम वैल्यू अभी तक डिफाइन नहीं की है, देन ईयर एंट्री वाला आपने डिफाइन नहीं किया, then month entry, then day entry, ये आपने कुछ भी अभी तक डिफाइन नहीं किया है। तो चलिए इनको वन बाय वन डिफाइन कर लेते हैं पहले। तो फर्स्ट चीज़ मैं यहाँ पर लिख देता हूँ नेम वैल्यू, ठीक है, नेम वैल्यू, ठीक है, नेम वैल्यू को करते हैं। नेम वैल्यू में क्या करेंगे, देखिए जहाँ पर मैंने यहाँ पर नेम वैल्यू जैसे ही यहाँ पर लिखा है ना, वैसे ही यहाँ पर नेम वैल्यू से जो रेड साइन अभी हो रहा था ना, वो सारा हट चुका है। तो जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि ये रेड साइन से आपको डरना नहीं है, आपको पता होना चाहिए कि आप coding परफेक्ट या सही कर रहे हो, देन आपको किसी भी रेड साइन से डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। और अगर आपके आउटपुट स्क्रीन पर एरर भी आता है ना, तो उसको एरर को पढ़ना है, समझना है और देखना है कि आपके प्रोग्राम में आपने कहाँ पर मिस्टेक की है, उससे घबराना बिल्कुल नहीं है, ठीक है। तो इसको क्या करते हैं, स्ट्रिंग वॉर कर देते हैं। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ स्ट्रिंग वॉर, ठीक है। और स्ट्रिंग वॉर में ज़्यादा कुछ नहीं करता अभी फिलहाल में इसको खाली छोड़ते हैं। देन हमारा कौन सा है, ईयर एंट्री वाला, तो इसको भी ले आते हैं यहाँ से कॉपी करके, देन यहाँ पर पुट कर देंगे तो ईयर एंट्री। और ईयर एंट्री में क्या करते हैं, इसको भी फिलहाल में स्ट्रिंग वॉर, ठीक है, और इसको खाली छोड़ देते हैं, ये एरर थ्रो नहीं करेगा। देन ईयर एंट्री के बाद हमारा कौन सा है, मंथ एंट्री वाला, तो इसको भी यहाँ से कॉपी करके ले आते हैं, कंट्रोल सी, देन अगली लाइन में control V, then string var, ठीक है, और ये कन्वर्ट हो चुका है। अब बात करते हैं यहाँ पर कौन सी कि हमारा यहाँ पर एक और चीज़ बचा है, डे एंट्री वाला रेड साइन कर रहा है, तो इसको भी यहाँ से पहले ले आते हैं और इसको जो रेड साइन कर रहा था इसको यहाँ से रिमूव करते हैं, तो हमारा प्रोग्राम थोड़ा अच्छा लगेगा, ठीक है। ये रेड साइन सारे हट चुके हैं, देखिए हमारे प्रोग्राम में अब कहीं भी रेड साइन नहीं है, दो चार जगह था उसको हम रिमूव कर चुके हैं। इनको डिफाइन करके चार लेवल भी हमने बहुत ही बढ़िया से यहाँ पर प्रिपेयर कर लिए हैं। अब आगे का काम करते हैं। देखिए अब ये सारी चीज़ें हमने डिफाइन की है, तो इनको अभी तक हमने कहीं पर भी ग्रिड नहीं किया है, जमाया नहीं है कि एक्चुअल में ये शो कहाँ कर होंगे, ठीक है। तो इनको एक एक करके ग्रिड करते हैं। तो पहला काम हमारा क्या हुआ, इनको डिफाइन करने का। अब डिफाइन करने के बाद क्या करते हैं, नेम एंट्री को लाते हैं, नेम एंट्री, और नेम एंट्री को लाना पड़ेगा, ठीक है, नेम एंट्री को लिया है। अब इसको क्या करते हैं, एंट्री के साथ ग्रेड करते हैं। तो नेम एंट्री को हम ला चुके हैं। देन अब क्या करेंगे, यहाँ पर एंट्री का यूज़ करेंगे, तो हमें यहाँ पर एंट्री मिल जाएगी, ठीक है। अब एंट्री के अंदर हमें जो लिखना है वो हम लिख सकते हैं। तो फर्स्ट चीज़ हमें यहाँ पर इसको शो कहाँ करना है, तो शो करने के लिए हमारे पास टीके है जिसको हमने रूट के अंदर यहाँ पर स्टोर किया है। तो फर्स्ट चीज़ तो हम इसको रूट दे देंगे ताकि ये रूट के ऊपर शो होगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ रूट। देन अब रूट के अंदर हमारा टेक्स्ट आना चाहिए, तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं टेक्स्ट वेरिएबल का। देन और यहाँ पर क्या आएगी हमारी नेम वैल्यू, ठीक है, नेम वैल्यू को पास कर देते हैं। सेकेंडरी चीज़ हमारी यहाँ पर क्या है, ईयर एंट्री, तो मैं यहाँ पर ले आता हूँ ईयर एंट्री को, then equal to then again entry, entry ले आते हैं। देन यह कहाँ पर शो होगी, रूट के ऊपर, तो अगेन यहाँ पर रूट दे देते हैं। देन ये भी आपका कौन सा है, टेक्स्ट वेरिएबल, तो टेक्स्ट वेरिएबल देन इसका नाम आपने क्या लिया है, ईयर एंट्री, ठीक है, ईयर एंट्री नहीं, ईयर एंट्री नहीं है, ईयर वैल्यू लिखा है ना आपने यहाँ पर, ईयर एंट्री लिख दिया है क्या आपने यहाँ पर कहीं पर, देखिए ईयर वैल्यू लिखा है आपने, तो ठीक है, इसको एक बार चेक कर लेते हैं आपने ईयर वैल्यू लिखा है या ईयर एंट्री लिखा है। तो आपकी यहाँ पर ईयर वैल्यूज आएगी ना, तो आपने ईयर वैल्यू को कहाँ पर डिफाइन किया है, कहीं पर भी नहीं किया अभी तक। तो चलिए यहाँ पर डिफाइन कर देते हैं, आपने यहाँ पर एंट्री लिखा है तो इसको वैल्यू कर देते हैं, ईयर वैल्यू कर देते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या आएगा, ईयर वैल्यू आएगा, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ ईयर वैल्यू, ठीक है। अब ठीक है, देन ये सेम काम होगा आपके मंथ के साथ, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ month entry. Then month entry में आपकी एंट्री हो जाएगी एक बार, तो मैं यहाँ पर एंट्री करवा देता हूँ। देन उसको लाना कहाँ पर है आपको, रूट के ऊपर या फिर जो पॉपअप विंडो आएगी आपका ग्राफिकल यूजर इंटरफेस उसके ऊपर। देन अगेन यहाँ पर टेक्स्ट वेरिएबल, टेक्स्ट वेरिएबल में आपका क्या आएगा, यहाँ पर मंथ वैल्यू आना चाहिए, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ मंथ एंट्री। देखिए यहाँ पर भी आपने कुछ चेंजेस किए हैं, यहाँ पर भी आपने मंथ एंट्री लिखा है, तो इसको भी आपको मंथ वैल्यू करना होगा, ठीक है। तो मंथ वैल्यू कर देते हैं इसको बहुत ही बढ़िया से। देन यहाँ पर भी आपका मंथ वैल्यू आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर क्या करते हैं, आपका लास्ट बचा है डे एंट्री वाला, ठीक है। तो इसको भी आपको यहाँ पर डे एंट्री करना होगा। देन डे एंट्री के बाद आपकी एंट्री करवाना है, तो देन एंट्री का यूज। देन अब यहाँ पर रूट को ले आते हैं, रूट के बाद कॉमा करके सेम एज इट इज आपका टेक्स्ट वेरिएबल। देन यहाँ पर आएगा आपका डे वैल्यू, ठीक है। तो मैं यहाँ पर ले आता हूँ डे, और यहाँ पर आपने वैल्यू को असाइन नहीं किया या नाम आपने चेंज नहीं किया है, तो उसको डे वैल्यू कर देते हैं, ठीक है। आपका डे वैल्यू हो चुका है। देन यहाँ पर भी आपका डे वैल्यू आ जाएगा, ठीक है। ये सारे काम आपके ठीक हो चुके हैं, ठीक है। बढ़िया से आपने यहाँ पर एक एक चीज को यहाँ पर डिफाइन कर दिया। अब इनको क्या करते हैं, ग्रीड करते हैं। अभी तक आपने कहीं पर भी ग्रीड किया क्या, इनको सिर्फ आपने एंट्री दिलवाई है कि आपको एक पॉपअप विंडो के ऊपर एंट्री मिल जाएगी, ठीक है। अब एंट्री मिलना तो आसान है, लेकिन उसके ऊपर आपको रहना कहाँ पर है, ठीक है। आपको कौन सी मतलब एक्स और वाई आपको एक पोजीशन दी जाएगी, उस पोजीशन में आपको कहाँ रखना है। मान लीजिए कॉर्नर पे रखना है, सेंटर में रखना है या वाई डायरेक्शन में रखना है, कहाँ पर रखना है, तो उसको आपको ग्रेड करना होगा एक एक चीज को, ठीक है। तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, वन बाय वन सभी को ग्रेड करते हैं। तो पहले ले आते हैं नेम एंट्री को डॉट, यहाँ पर यूज़ करेंगे ग्रिड का। अब ग्रिड में सीधी सी बात है, या तो आपको एक्स और वाई डायरेक्शन देनी होती है या फिर रो नंबर या कॉलम नंबर देना होता है। तो मैं यहाँ पर रो नंबर देता हूँ, row equal to equal to one, then comma करके हम यहाँ पर यूज़ करेंगे कॉलम का। कॉलम हम इसको दे देते हैं अभी फिलहाल में फर्स्ट, ठीक है। और जैसा कि हमने ऊपर एक्स डायरेक्शन दी थी तो अब यहाँ पर देते हैं वाई डायरेक्शन। तो मैं यहाँ पर क्या लिख देता हूँ, पेड वाई कर देता हूँ, ठीक है, पेड वाई और वाई डायरेक्शन के साथ खेलेंगे यहाँ पर। तो बढ़िया से हम इसको फिलहाल में दस देते हैं। देन नेम एंट्री तो हो गया हमारा, अब कौन सा होगा, ईयर एंट्री। तो ईयर एंट्री करवा लेते हैं। देन ईयर एंट्री को हम ग्रीड करते हैं, तो ग्रीड कर चुके हैं। देन इसको रो नंबर और कॉलम नंबर देना है, तो रो नंबर फिलहाल में इसको इंक्रीज करके देना होगा, तो row equal to equal to two कर देते हैं। देन कॉलम सेम भी देंगे तो चलेगा, ठीक है, तो इसको कॉलम वन ही देते हैं। देन आपका पेड एक्स या पेड वाई, तो फिलहाल में इसको पेड वाई और पेड वाई में दस दे देते हैं, ठीक है, इतना काफ़ी है। अब ईयर एंट्री हो चुका है तो आपका मंथ एंट्री करवा लेते हैं। तो मंथ एंट्री आपकी कहाँ होगी, तो उसको ग्रीड करते हैं पहले, और ग्रीड करने के बाद उसका रो नंबर क्या कर देते हैं, इंक्रीज, तो इंक्रीज थर्ड, देन कॉलम, तो कॉलम कौन सा दोगे आप, फिलहाल में इसको फर्स्ट देके छोड़ दो। अगर आपको इंक्रीज करना है या उसकी जो भी प्लेस होगी आपके पॉपअप विंडो के ऊपर, उसको अगर आपको चेंज करना है तो आप बढ़िया से कर लेना आपके हिसाब से। इनको इसको इंक्रीज करोगे तो आपको प्रॉपर पता चलेगा कि आपकी मंथ एंट्री का जो लेवल है वो कहाँ पर प्रेजेंट हो रहा है, ठीक है। तो ये चेंजेस आप अपने खुद के हिसाब से इंक्रीज या डिक्रीज करके कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। आपको किसी भी प्रोजेक्ट में सेम एज इट इज़ काम नहीं करना चाहिए, अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से उसमें चेंजेस करना चाहिए। आपको जो ठीक लगे उसमें करके देखो, अगर कुछ प्रॉब्लम आ रही है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, नो डाउट आपको सारी चीज़ें एक्सप्लेन की जाएगी, लेकिन आपको चेंजेस करना चाहिए, ठीक है। आपको रिस्क लेना चाहिए कि आपका प्रोजेक्ट आपके तरीके से बिल्ड हो, ये नहीं कि किसी और ने बनाया देन आपने उसको फॉलो करके अच्छे से प्रिपेयर कर लिया, रन कर लिया और समझ लिया कि मेरा खुद का एक कैलकुलेटर बन चुका है। नहीं, आपको उसको मॉडिफाई करना है, चेंजेस करना है आपकी अपनी खुद की रिक्वायरमेंट के हिसाब से। देन अगर कुछ प्रॉब्लम आती है तो कमेंट सेक्शन में आइए, हम आपके लिए बैठे हैं, आपको सारे क्वेश्चन के आंसर करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर कॉलम नंबर डिफाइन करते हैं, कॉलम नंबर क्या देते हैं इसको, फर्स्ट ही देते हैं, ठीक है। और यहाँ पर पेड एक्स पेड वाई, तो पेड वाई कर देते हैं अगेन या और दस कर देते हैं, ठीक है। तो ये क्या करेंगे, एक जो एक्स वाली जो डायरेक्शन होगी उसको तो हम पूरी तरह से यहाँ पर रिमूव कर चुके हैं। वाई वाली डायरेक्शन में टेन पॉइंट्स पे ये सारे आएंगे। देन कॉलम आपका फिक्स कर दिया कि वन ही कॉलम पे आएंगे सारे, और उसमें रो वन टू थ्री फोर हमने कर दी ताकि फर्स्ट रो आएगी तो वहाँ पर आपका नाम एंट्री हो जाएगा, देन उसके सेकंड रो में आपका ईयर एंट्री हो जाएगा, थर्ड रो में जब जाओगे तो आपका मंथ एंट्री हो जाएगा, जब फोर्थ रो में जाओगे तो आपका डे एंट्री हो जाएगा, ठीक है। तो वन बाय वन सारी चीज़ें एक रो में आपको दिखेगी, तो प्रॉपर आपको एक वे मिलेगा या ग्राफिकल यूजर इंटरफेस मिलेगा जिसको देखकर आपको अच्छा लगेगा कि आपका काम बहुत ही बेहतर हुआ है, ठीक है।
अब बात करते हैं, ये सारी चीज़ें हो चुकी है, लेकिन इसके लिए हमने अभी तक बटन नहीं बनाया, ठीक है। आप क्लिक कहाँ करोगे, तो क्लिक करने के लिए हम यहाँ पर बटन का यूज़ करते हैं और बटन बनाते हैं। अब बटन का नाम क्या रखोगे, आप कुछ भी रख सकते हो अपने हिसाब से, आपका खुद का नाम रख लो, कोई इशू नहीं है। टेक्स्ट वेरिएबल नहीं करना है अभी फिलहाल में, उसको टेक्स्ट रखना है, ठीक है। तो टेक्स्ट में हम उसका नाम रखेंगे, ठीक है। तो नाम क्या रख सकते हैं, फिलहाल में हम यहाँ पर कैलकुलेट एज रखेंगे, कैलकुलेट कैलकुलेट एज, ठीक है। आप अपना खुद का नाम रख लेना, कोई इशू नहीं है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब ये बटन आपको कहाँ पर रखना है, तो फिलहाल में रखना कहाँ है वो बाद में देखते हैं, लेकिन जब ये क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद आपको उसको कुछ कमांड देनी होगी। तो मैं यहाँ पर कमांड का यूज़ करता हूँ, कमांड, और कमांड हम उसको क्या देंगे, मान लीजिए कैलकुलेट एज, ठीक है, कैलकुलेट एज दे देते हैं। अब ये क्या करेगा, अब यह हमारी एज को कैलकुलेट करेगा। अब कहाँ पर ये रहेगा ये काम करते हैं कि इसकी एक्स डायरेक्शन, वाई डायरेक्शन या रो नंबर या कॉलम नंबर क्या होना चाहिए। तो उसके लिए हम यहाँ पर ग्रिड का यूज़ करेंगे और ग्रिड में मान लीजिए कि हमारी फोर रोज तक तो ये हमारे यहाँ पर चारों लेवल आ जाएंगे। उसके बाद हमारी जो भी बटन है वो आना चाहिए। तो हम इसको रो नंबर, अभी देखिए यहाँ पर रो नंबर फोर तक तो पहुँच ही चुके हैं, तो इसको रो नंबर क्या कर देते हैं, फाइव कर देते हैं। इनके जस्ट नीचे हमारी बटन आएगी। तो मैं यहाँ पर कर देता हूँ row equal to five, then column तो सेम ही रख देते हैं ताकि एक ही कॉलम में सारे आ जाएंगे, कॉलम वन। देन हमारा पेड वाई कर देते हैं टेन, जो हमने किया था ऊपर पेड वाई टेन, ठीक है। अब सारी चीज़ें हम यहाँ पर कम्प्लीटली लिख चुके हैं। तो एक बार हमारे मेन लूप को जगा देते हैं जो अभी तक सोया हुआ था, ताकि हम हमारे प्रोग्राम को रन करके चेक करें कि हमारा काम प्रॉपर हो रहा है या नहीं, क्योंकि बहुत देर से हम यहाँ पर coding ही कर रहे हैं। तो मेन लूप को जगाने का काम कौन करेगा, यहाँ पर हमारा रूट करेगा, ठीक है, क्योंकि हमने सारा काम रूट के ऊपर ही किया है। रूट डॉट यहाँ पर कॉल करेंगे किसको, मेन लूप को। अब हमारा काम सारा हो चुका है, तो एक बार प्रोग्राम को रन करके चेक करते हैं। रन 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 और रन टू द लूप, और ये कनेक्टिंग कर रहा है और बहुत ही बढ़िया से हमारे यहाँ पर ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस आएगा। और ये कुछ एरर दे रहा है पहले तो, तो हम यहाँ पर इस एरर को पढ़ते हैं। देखिए यहाँ पर ये बोल रहा है बैड जियोमेट्री स्पेसिफायर, मतलब हमने कुछ यहाँ पर चीज़ों को प्रॉपर विजिबल नहीं किया। अब इसमें आपको एरर के साथ यहाँ पर कुछ भी आपको घबराना नहीं है, पढ़ना है। आपने गलती कहाँ पर की है, जहाँ पर आपने जो साइज डिसाइड किया था ना ग्राफिकल यूजर इंटरफेस का, या जो पॉपअप विंडो आएगी आपके सामने, उसका जो साइज डिसाइड किया था वो साइज में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है। तो चलिए साइज को चेक करते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने सात हज़ार लिख दिया, जबकि हमें सात सौ लिखना था, ठीक है। इसको अगर हम कम कर देंगे तो हमारा जो एरर अभी आ रहा था वो नहीं आएगा। तो इससे घबराना क्या है, आपको पढ़ना है और उस एरर का सामना करके उसको सॉर्ट आउट करना है या फिक्स करना है। तो अगेन प्रोग्राम को रन कर दिया और अगेन ये यहाँ पर पूछ रहा है कि भाई आपने कुछ ना कुछ गलती की है। तो ये गलती यहाँ पर देखिए एज में है, आपने यहाँ पर 700 इंटू फाइव हंड्रेड, तो बहुत ही बढ़िया से हमने तो काम किया है।
इसको एक्स चाहिए कैपिटल वाला तो हम कैपिटल वाला दे देते हैं, ठीक है। अगर कैपिटल में नहीं मान रहा है तो स्मॉल दे के चेक कर लेते हैं। तो इसने रन नहीं होना चाहिए, तो ये क्या कर रहा है भाई, आपने यहाँ पर एक्स देना है क्या, सिंपल एक्स दे देते हैं, ठीक है। एक्स दे के फाइंड कर लेते हैं। आप ऐसे चेंजेस करो, आपकी एरर कहीं ना कहीं फिक्स हो जाएगी, जैसा कि हमारी स्क्रीन पर एरर फिक्स हो चुकी है। जहाँ पर देखिए यहाँ हमने इंटू का साइन दिया था, ठीक है, तो ये इंटू का साइन नहीं आएगा, यहाँ पर एक्स का साइज आएगा। तो हमने इंटू के जगह एक्स लिख दिया था, फिर कैपिटल एक्स ट्राई किया, देन स्मॉल एक्स किया, तो कहीं ना कहीं हमारी एरर फिक्स हो चुकी है। तो ऐसे ही जब भी आपके सामने कोई एरर आती है तो आप अपने हिसाब से अपना खुद का दिमाग लगाएं और ट्राई करें, कहीं ना कहीं आपकी एरर फिक्स हो ही जाएगी। अब बात करते हैं हमारा यहाँ पर ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस की। तो बहुत ही बढ़िया से देखिए यहाँ पर एक Age Calculator का टाइटल आया है और हमारी एप्लीकेशन बहुत ही अच्छे से बिल्ड हो चुकी है और हमें विजिबल हो रही है। अब ये पूछ रहा है नाम, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर अजय टाइप करता हूँ और ये पूछ रहा है ईयर, तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ 1996। देन ये पूछ रहा है मंथ, तो मान लीजिए मैं यहाँ पर 8 इनपुट करता हूँ। देन ये पूछ रहा है डे, तो मान लीजिए मैं यहाँ पर 1 इनपुट करता हूँ, ठीक है। अब जैसे ही मैं यहाँ पर कैलकुलेट एज नाम के बटन पर क्लिक करता हूँ, मेरा प्रोग्राम रन होना चाहिए और प्रॉपर जो अभी आज के दिन तक मेरी एज है वो इस प्रोग्राम ने या इस प्रोजेक्ट ने कंप्लीट यहाँ कैलकुलेट करके बताना चाहिए। यही तो हमारा काम था, ये यही हमारा टास्क भी था। तो चलिए यहाँ पर क्लिक करते हैं और बहुत ही बढ़िया से गाइस देखिए यहाँ पर बहुत ही अच्छे से लिखा रहा है Ajay your age is 26, मतलब मैं अभी आज के दिन तक 26 साल का हो चुका हूँ। तो बहुत ही बढ़िया से हमने यहाँ पर एक कैलकुलेटर यहाँ पर डिफाइन या बिल्ड कर लिया है जो बहुत ही अच्छे से आपको यहाँ पर कॉलेज प्रोजेक्ट में या अपनी खुद की एक एप्लीकेशन बिल्ड करने में या अपनी स्किल्स को इम्प्रूव करने में काफ़ी हद तक आपकी मदद करेगा। ध्यान रखना जब भी आप यहाँ पर इमेज का नाम पास करो तो आपकी खुद की इमेज का नाम लिखना, ये नहीं कि हमने जो इमेज यहाँ पर दी है उसको सेम एज इट इज़ आपने कॉपी कर लिया, ठीक है। अब बात करते हैं, ये सारी चीज़ें हमारा प्रोजेक्ट यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। अब हमारे चैनल पर जाते हैं और चैनल को विजिट करते हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को विजिट नहीं किया है तो काइंडली गाइस एक बार हमारे चैनल को विजिट कर लिए। यहाँ पर आपको python से रिलेटेड बहुत सारे एप्लीकेशन बिल्ड किए हुए मिल जाएंगे, जिनसे आप अपने python के जो प्रोजेक्ट की स्किल है बनाने की, उसमें आप काफ़ी हद तक अपनी स्किल्स को इम्प्रूव कर सकते हो, ठीक है। तो इन लेक्चर्स को देखें, कुछ भी अगर आपको डाउट आता है किसी भी लेक्चर में तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, नो डाउट आपका डाउट क्लियर किया जाएगा। तो इस लेक्चर में इतना ही। Thank you so much for watching and I will see you in next video guys.